आरिये जगत के ऐसे बहुत उच्चकोटी के महुपदेशक जिनों ने अपना संपूर्ण जीवन इस मिशन के साथ समर्पित कर दिया और बड़ी विसम परिस्थतियों के अंदर प्रचार प्रसार किया है आज भी निरंतर उस प्रयास में आप लगे हैं आदर और सम्मान शद्धा की योग्ये पित्री तुल्ये आदेनी श्रीपंडेत रामनिवाश जी आरिये उनके साथ में आयवे उनके समस्तिस है योगीगन बहुत ही आदर सम्मान शद्धा की योग्ये वाद्धे अंतर पर बहुत अच्छी संगती कर रहे हैं आदर नी भ्राता ब्रिजेश जी आदर नी अत्तनु जी और ये बहुत ही व्यवस्थित आरिये समाज शेक्पुरा खाल सा जिसके संग्रक्षा ही आदर नी शद्धे है डिप्टी डियो स्री चौधरी राम सिंग्जी एवं बहुत ही आदर सम्मान शद्धा की योग्ये आदर नी भावजी स्री चौधरी कुल्दीप सिंग्जी आरियें पूर्व चेयर्मेन वनविभाग हरियान प्रदान पद को सुशोभित करने वाले बहुत सरलता और सुम्मता की प्रतिमूर्थी आदर नी भावजी स्री सुभाश जी आरियें और बहुत ही कर्मट बहुत ही सक्रिय हमारे मंत्री आदर नी बड़े व्राता स्री प्रमोच जी आरियें और मैं देख रही हूँ के सभी चित परिचित चेहरे यहाँ पर ऐसे बैठे हुए हैं जो मेरे लिए बहुत ही वंदिनिये हैं आपकी गरिमा मैं उपस्थती को मैं नमन करती हूँ, प्रणाम करती हूँ इस सारे के सारे कारिकर्म को रिकोर्डिंग कर बड़े विवस्थत रूप से एडिट कर जिन्होंने इस मल्टी मीडिया के माध्यम से घरोंडा और आरिये समा सेख पुरा खलसा को एक बहुत दूर तक फैलाने में भूमी का निभाई हैं आदेनी ब्राता हार्शित जिन मेरे छोटे छोटे भाईयों और बहनों बेटे सीधे हो के बैटो पालती मार किया बहुत अच्छे बच्चे हैं यहां के और मैं जानती हूँ बहुत अच्छे से सुनते हैं सीधे हो के बैटो है ना बहुत सुन्दर सा ये कारिकरम यहां पर चल रहा था और आप सभी बड़े अवधान के साथ इसको सुन रहे थे आज प्रथम दिवस है और प्रथम दिवस की इस दुद्धे कालीन सत्र में आईए कुछ चर्चा मैं भी आप लोगों के मद्धे में करती चलू अपनी चर्चा को यहां से आरंब करती हूं कि परमपिता परमेश्वर ने जब यह स्रिष्टी बनाई तो इस स्रिष्टी की प्रतीक व्यवस्था को आप यदि देखेंगे मनुष्य को छोड़ करके मनुष्य के इतर जितने भी प्राणी है जितने भी जीव जन्तु पसु पक्षी और जितने भी जड़ पदार्ते हैं वो सब के सब परमात्मा की व्यवस्था में परमात्मा के नियम में यूं कहलीजे कि परमात्मा के सवविधान में बंधे हुए सूरिय का जो नियम एक अरब छाण में करोड आट लाग त्रेपन हाजार एक सो बाइस वर्ष पहले स्रिष्टी की आदी में जो मनुष्यों ने देखा होगा वो नियम आज भी वही है या कुछ बदल सा गया है क्यों जी वही है कुछ नहीं बदला अगर इसी प्रकार से हम चंद्रमा की स्थिती को देखें तो इस स्रिष्टी में स्रिष्टी की आदी से लेकर के अब तक जो चंद्रमा की स्थिती है जो चंद्रमा की विशेस्ता है या जो एक चंद्रमा का सिस्टम है उस सिश्टम में भी किसी प्रकार का कोई परिवर्तन बोलो नहीं है वाईयू में कोई परिवर्तन नहीं जल में कोई परिवर्तन नहीं पृत्वी में कोई परिवर्तन नहीं भोवोलिक परिस्थतियां कुछ बदलती रहती हैं उसमें प्रकर्तिक भी होता हैं और कुछ मनुष्य की भी अस्त्वियस्त ताइं होती है जिसके कारण प्रकर्ती के अंदर कुछ न कुछ बदलाव आता ही रहता है जैसे इन दिनों आप लोगोंने एक न्यूज सुनी होगी के प्रत्वी जो है पहले 24 गंटे में अपनी धुरी पर गूम करके एक चक्कर को प प्रभाव बढ़ रहा है तो 24 गंटे से कुछ सेकिंड पहले ही प्रत्वी अपने चक्कर को पूरा कर रही है यह अंतर अभी निकल के आया पिछले 15 दिनों में जब वेज्जानिकों ने उस गणित को इसाब लगाया तो 24 गंटों से कुछ सेकिंड पहले ही प्रत्वी उस च पूरा कर रही है और यह भविश्य के लिए अच्छे लखशन नहीं है तो पता चला कि जो भी व्यवस्थाएं हम देखते हैं वो सब व्यवस्थित हैं आसा तो नहीं है कि शिर पहले बहुत ज्यादा हिंसक था और आज का शेर दयालू स्वभाव का हो गया हूँ ऐसा तो नहीं है न वो पहले भी हिंसक था और वो आज भी बोलदो जरा हिंसक है इसका प्रत्यक शुधारण आपने एक जुहू के अंदर देखा होगा जब एक व्यक्ती शेर की लाइव रिकोर्डिंग करना चाह रहा था बड़ी नजदीक से तो कैमरा लेकर के सेल्फी लेते वे नीचे ही गिर गया और जब नीचे गिरा तो शैद वो व्यक्ती थोड़ा मानसिक रूप से कमजोर था अब वो नीचे ही गिरते पता लगा जब उसकी हरकते टीवी पर दिखाई तो वो सेर के सामने क्या जोड़ रहा था जी जोड़ो हाथ जोड़ रहा था और कहते हैं वो वहाँ पर जिनोंने प्रत्यक्ष देखा जे माता दी है भगवान बचा ले ऐसे से कुछ वाकी भी वोल रहा था पर बच्चो आप बताना अगर शेर के सामने हाथ जोड़ें या शेर की जेजेकार करें या नारे लगाएं तो शेर हमें छोड़ देगा क्या नहीं छोड़ेगा ना अच्छा पाला पड़ चुका है क्या शेर के साथ तुमारा गई नहीं छोड़ेगा ये छोटे बच्चे भी जानते हैं तो शेर के सुभाव में भी कोई परिवर्तन नहीं आया पशुपक्षियों के खानपान में कोई परिवर्तन नहीं आया उनकी क्रिया विधी में कोई परिवर्तन नहीं आया क्योंकि वो सब परमात्मा की व्यवस्था में बंदे हुए है पता चला इन जड़ पदार्थों को छोड़ करके जितने भी प्राणी हैं उनको छोड़ करके इस पूरी की पूरी स्रिष्टी में जो मनुश्य है केवल यही ऐसा प्राणी है जिसको स्वतंत्रता मिली हुई है बहुत द्यान से सुनना और जुड़ने की कोशिश करना इसको कर्म करने की भी स्वतंतरता परमात्मा ने दी है इसको सोचने की भी स्वतंतरता परमात्मा ने दी है इसको चिंतन मन्थन करने की भी स्वतंतरता परमात्मा ने दी है और आजकल जो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है अभी व्यक्ति की आजादी मा आने के बोलने की भी सोतंतरता इसको परमात्माने दी है। इसलिए अक्सर लोगों की जो वाणी है आज वो वाणी इतनी दूशित हो चुकी है। कि एक समय व्यक्ति जब बोलता था बंदों तो कहते हैं पहले तोलता था। और फिर शब्दों को बोल दो जरा। आज तोलने की फुरसत किसी के पास नहीं है। आज घर में अगर बच्चे बोलते हैं तो बच्चे ये विचार नहीं करते कि जो शब्द हम बोल रहे हैं हमारे पिता पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। आज बच्चे जो पलट करके माता पिता को प्रत्यूत्तर देते हैं वो एक बार भी विचार नहीं करते कि हमारी मा पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। विद्याले के अंदर अध्यापक के सामने जो बच्चे बोलते हैं वो नहीं सोचते कि इन वाक्यों का हमारे अध्यापक पर क्या प्रभाव पड़ेगा। गलियों से निकलती हुई लड़किओं को देख करके जिन अप शब्दों का प्रयोग किया जाता है यूवा ये नहीं सोचते कि इन शब्दों का प्रभाव क्या पड़ेगा। इसी प्रकार से चाहे धार्मिक ख्षेत्र हो चाहे राजनेतिक ख्षेत्र हो चाहे सामाजिक ख्षेत्र हो अभी व्यक्ति की आजादी किया सव्विधान में धारा क्या बना दी लोगों ने सोचा जितना गाली गलोच देंगे शायद उतनी हमारी वोलो ज्यादा वाही वाही ह इसलिए मैं देखती हूँ जब एक समय पिक्चरें बनती थी डायलोग डिलिवरी होती थी तो लता मंगेश कर बताती हैं मैं महराश्ट की थी लेकिन मैंने अर्भी को भी सीखा मैंने फार्सी को भी सीखा मैंने संस्कृत को भी सीखा मैंने हिंदी को भी सीखा क्यों सीखा कि क कहीं भी कोई शब्द का उच्चारण जो है वो मुझसे गलत बोलो ना हो जाए आप पुरानी पिक्चरे देखो वहाँ पर गाली नहीं मिलेंगी आपको आप शब्द नहीं मिलेंगे पर जिस करोना काल की लोकडाउन की बात चल रही थी मैं निवेदन कर दू इसमें वेब सी ही कोई ऐसी नहीं होगी जिसने उन वेब सीरीज को न देखा हो और आपने अगर वो वेब सीरीज नहीं देखी तो आप अकसर जब यूटूब खोलते हो तो एड़ोटाइज के बाहने इतना प्रचार प्रसार तो उनका हो ही जाता है कि उनकी जो क्लिपिंग है उनका जो ट ट्रेलर है ध्यान रखिएगा वो ट्रेलर वो ट्रीजर आपको मुफ्त में न चाहते वे भी वो लोग दिखा देते हैं अब आप चिंतन करना विचार करना वो जितनी भी सिरीज बनकर के आई एक आम व्यक्ती भी उन गालियों को देने से पहले सो बार सोचेगा ये गाली म पर पैसे दे करके उन लोगों से बुलवाई जा रही है जिनको बोलने में उसको जिजक होती होगी पर डारेक्टर की डिमांड है निर्देशक का कहना है मानना पड़ेगा क्योंकि उनका धंदा ही वही है इसलिए वो गाली गलोचों से भरी पड़ी है और युवाउने उस को फेशन माल लिया इसलिए आज कल युवा सामानने रूप में भी जब कभी आप उनको बात करते हुए देखेंगे न अपस में तो गालियां एक दूसरे को दे दे करके बात करते और युवाउन की तो छोड़ दे ना मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कभी कोलीज में पढ़ने वाली लड़कियों की भी बातों पर कान लगाओगे तो आपको लड़कियों के मुँसे भी वही गालियां हसी मजाक में सुनने को मिलेगी जिसके लोगों ने फेशन माल लिया ट्रे ट्रेंड माल लिया ध्यान रखना आप विचार करना जानते क्यों क्योंकि ये सब अभिव्यक्ति की आजादी के नाम पर गंदगी चल रही है एक शब्द है स्वतंत्रता और एक शब्द है स्वचंदता दोनों में इतना ही अंतर होता है जितना अंतर धर्ती और बोल्दो जरा आकाश में होता है इतना ही अंतर होता है पर उस अंतर को समझने वाले समझ नहीं पाए क्योंकि पढ़ा नहीं स्वाध्याय नहीं चिंतन नहीं मंथन नहीं तो लोगों ने कहा यहाँ पर बोलने की आजादी है यहाँ पर सोचने की आजाती है यहाँ पर चिंतन और मन्थन करने की आजादी है यहाँ पर कर्म करने की आजादी है अगर परमात्मा ने स्वतंतरता दे करके भेजा है तो इसका पूरा लाब उठाओ पर कभी ने बड़े सुन्दर शब्दों में लिखा रे पागल परमात्मा ने तुझे स्वतंतरता तो दी थी पर ऐसी स्वतंतरता नहीं दी थी कैसी स्वतंतरता कि संसार में आके अरे ये नरतन पाके हो संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया आशुख कामना संसार में आके कोई किया आशुख कामना संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया आशुख कामना संसार में आके मानवी का चोला बड़ी मुश्किल से पाया है कदर न जानी तूने यूही गवाया है मानवी का चोला बड़ी मुश्किल से पाया है कदर न जानी तूने यूही गवाया है यूही उमर गवाया के अरे ये नरतन पाके पहुचा कभी भी उसके धामना संसार में आके अरे ये नरतन पाके को संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया आशुप कामना संसार में आके मन में जो आये वही कर मन मानियां मन में जो आये वही कर मन मानियां कभी न विचरे तुने लाब और हानियां मन में जो आये वही कर मन मानियां कभी न विचरे तुने लाब और हानियां योई धोका खाके अरे ये उमर गवाके योई धोका खाके अरे ये उमर गवाके लेता कभी भी उसका नाम न संसार में आके अरे ये नरतन पाके हो संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया अशुप काम न संसार में आके प्रभू के भजन बिन पार के सिपाएगा युही मजधार में तू नाव को दुबाएगा युही मजधार में तू नाव को दुबाएगा प्रभू के भजन बिन बार के सिपाएगा युही मजधार में तू नाव को दुबाएगा बे मोले तू गाके अरे ये ठोके निखाके ओ बे मोले तू गाके अरे यू ठोके निखाके पहुचा कभी भी उसके थामना संसार में आके अरे ये नरतन पाके ओ संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया आशुब कामना संसार में आके अरे ये नरतन पाके कोई किया आशुब कामना कोई किया शुब कामना कोई किया शुब कामना कर दो कर दो कर दो जो